Welcome everybody. आज हम एमएससी थर्ड सेमेस्टर के एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी तथा उससे रिलेटेड कुछ और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स करने जा रहे हैं, जिन, जिसमें एनएमआर के साथ साथ यूवी और विजिबल स्पेक्ट्रम को लेते हुए ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के structure को समझाया, समझाने की कोशिश की जाएगी। थोड़े से एग्जाम्पल और हैं जिनको मैं डिस्कस करना चाहता था आपकी सुविधा के लिए, आपके फ़ायदे के लिए। I hope you will enjoy this you तो नेक्स्ट एग्जांपल है, दस हमने पहले ही कर चुके हैं एग्जांपल, ग्यारहवां एग्जांपल आज शुरू कर रहे हैं। और ये कुल मिला के पहले ही बता देता हूँ, कुल मिला के छः एग्जांपल्स हैं अभी जो मुझे कराने हैं, तो थोड़ा सा I hope you will bear it with me. तो इलेवेंथ एग्जांपल जो है मॉलिक्यूलर structure का, उसका कोई कंपाउंड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड, उसका molecular formula C six H twelve O दे रखा है। यह स्पेक्ट्रम, यह कंपाउंड यूवी का जो एब्जॉर्प्शन है लैम्डा मैक्स 280 नैनोमीटर पर दर्शा रहा है और उसका ई मैक्स 25 है। ये सारा डेटा I R, I R के बारे में significant band set 1715 and 2900 centimetre inverse, okay no problem. P M R मैंने बताया पी एम आर ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है। इसमें दो सिंगलेट हैं, two singlets at delta is equal to 1.0 and delta is equal to 2.0, और इनकी जो इंटेंसिटी रेशियो है वो थ्री इज टू वन है रेस्पेक्टिवली, अर्थात इनका जो जोड़ है वो चार हो जाता है। ओके ठीक है, तो इस तरह से प्रोसीड करते हैं इसके structure डिटर्मिनेशन का सॉल्यूशन के रूप में। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालेंगे, two into number of carbon atom six plus two minus number of hydrogen atoms twelve. Oxygen जो है उनको ज़ीरो, उनको इग्नोर किया जाता है डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालने के लिए, तो ये वन हो जाएगा, बारह प्लस दो चौदह minus twelve divide by two divide by two, two by one हो जाएगा। Okay no problem. UV band at two eighty nanometre E max twenty five, it indicates C H O और कीटो ग्रुप। ये आप यूवी विजिबल में, जैसे मैंने पहले ही बताया, आप जान जाओगे। I R band set one seven one five and two nine zero zero centimetre inverse may be due to C double bond O carbonyl group and C H stretching respectively. तो ये आइडिया मिल गया कि इसमें सी एच स्ट्रेचिंग तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया सभी में ज़्यादातर होगी, और वन सेवन वन फाइव आप नैनोमीटर सॉरी सेंटीमीटर इनवर्स का जो I R spectrum है वो प्राय सी ओ ग्रुप में ही मिलता है।
ओके, और यूवी विजिबल भी इस तरफ इंडिकेट कर रहा है। अब आते हैं पीएमआर पर, जो फर्स्ट पीक, इसको कैसे एनालाइज करते हैं देखिए, first peak at delta is equal to one point zero, जो ये वाली थी, मेरा मतलब था, इसके बारे में देखते हैं कितने प्रोटॉन होंगे उस पर। देखिए इसकी जो इंटेंसिटी है वो थ्री फोर्थ है, तो थ्री फोर्थ इंटू ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, तो थ्री फोर्थ ऑफ ट्वेल्व क्या हो जाएगा, नाइन प्रोटॉन। इसका मतलब है जो फर्स्ट, फर्स्ट पीक है one point zero P, P P M पे जो आ रही है वो नौ प्रोटॉन की वजह से है। और इसी तरह से ये, ये यहाँ पर निकाल सॉल्व कर रखी है ये, और इसी तरह से जो सेकंड पीक जो टू पॉइंट ज़ीरो पीपीएम की थी वो one, one fourth of twelve, तो तीन प्रोटॉन के कारण आ जाएगी ये। तो हमने ये तो पता लग गया कि फर्स्ट पीक नौ प्रोटॉन की वजह से है और सेकंड पीक जो है it is due to three protons. Fine. जो नौ प्रोटॉन है उसकी सिंगलेट बता रखी है, नाइन प्रोटॉन्स, देखिए लिख भी रखा है, nine protons giving a singlet means three C S three groups attach to are attach to carbon without any hydrogen, क्योंकि सिंगलेट तभी मिलता है जब वो कार्बन किसी ऐसी कार्बन से जुड़ी हो जिस पे कोई हाइड्रोजन ना हो। So, uh, methyl groups, so, so is the methyl group which is non equivalent with other three methyl groups which are just mentioned now. तो मैं, अ, ये जो दू-, जो दूसरा है, जो टू पी, अ, पी पी एम वाला जो है जिसमें तीन प्रोटॉन बताए थे, क्योंकि ये भी, अ, एक सिंगलेट है, तो, अ, इसका अर्थ ये हुआ कि ये भी किसी ऐसे कार्बन से जुड़ी हुई होनी चाहिए जिस पर कोई हाइड्रोजन ना हो, और ये जो मिथाइल है उन तीन मिथाइल से नॉन इक्विवेलेंट होंगे, क्योंकि यदि इक्विवेलेंट होते अगेन तो एक ही जगह पर ये पीक दिखाते। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि हमने क्या-क्या डायग्नोज किया, हमने तीन मिथाइल एक कार्बन से लगे हुए ये डायग्नोज हो गया है, ये वाला, ये वाला सेगमेंट डायग्नोज कर लिया हमने, और एक मिथाइल ग्रुप जो है ऐसी कार्बन से लगा है जिस पर कोई हाइड्रोजन है नहीं है, वो डायग्नोज कर लिया है। ठीक है, अब बचा क्या, अब केवल इसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पर यदि, अ, सब्ट्रैक्ट करते हैं सबको तो केवल सी ओ और बच जाता है, क्योंकि इसमें देखिए ना C, C six H twelve O है और हमने, अ, कुल मिला के कार्बन की संख्या को तीन चार पाँच को, उम, तो जस्टिफाई कर दिया है, और हाइड्रोजन तो हो गए सारे।
बारह के बारह। तो केवल एक सीओ बचा तो उस हिसाब से आप बहुत इजीली कह सकते हो कि इस कंपाउंड का जो structure होगा वो ये होगा C S three C O और फिर टर्शरी ब्यूटाइल। तो इसका कॉमन नेम हो जाएगा टर्शरी ब्यूटाइल मिथाइल कीटोन, या आई यू पी एस सी में यहाँ पे ये लिख रखा है four four di methyl butane two one. इसमें और इसको फिर बाद में इसको जस्टिफाई भी कर रखा है मैंने कि ये जो सी एस थ्री है ये वाला, क्योंकि ये सी ओ की कार्बन से लगा हुआ है तो ये ज़्यादा डी शील्डेड महसूस करेगा, भले ही मिथाइल के तीन प्रोटॉन है, ये 2.0 पर इसका एन एम आर स्पेक्ट्रम मिलेगा या एन एम आर सिग्नल मिलेगा। और ये जो नौ प्रोटॉन थे तीन सी एस थ्री के, ये क्योंकि सी ओ से दूर हैं, इनके बीच में एक और कार्बन आ रही है, तो इसलिए ये कम डी शील्डेड होंगे या ये के लिए शील्डेड होंगे, तो ये नौ जो प्रोटॉन का जो सिंगलेट मिलेगा वो डेल्टा की कम वैल्यू अर्थात 1.0 पर मिलेगा। केवल दो ही पी एम आर इस structure से समझ सकते हैं हम, और दो ही हैं। और देखिए सी ओ ग्रुप भी आ गया है, आई आर और यू वी भी उस तरफ इंडिकेट कर रहे थे। तो I hope it is fully explained now. Next example लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के रूप में है, उदाहरण रूप मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी नाइन एच ट्वेल्व, केवल हाइड्रोकार्बन हैं। यूवी विजिबल स्पेक्ट्रम में lambda max two six eight nanometre है और ई मैक्स इसका फोर एटी है। ठीक है, कोई बात नहीं, इसे बेंजीन रिंग हिंट मिल रहा है। I R significant absorption at three zero six five से टू नाइन वन ज़ीरो और एक वन सिक्स ज़ीरो एट और one four seven three centimetre inverse पर है। ठीक है, कोई बात नहीं I R की। तो पी एम आर देखिए, डेल्टा की वैल्यू 2.26, ये नाइन हाइड्रोजन के कारण है और ये सिंगलेट है। अब समझ में आ गई होगी आपको, नाइन हाइड्रोजन का मतलब ये तीन मिथाइल ग्रुप होंगे कहीं ना कहीं और ये इक्विवेलेंट होंगे एक ही जगह पर 2.26 पर ये दिखा रहे हैं अपना सिग्नल। और एक है seven point six six point seven nine delta, वो तीन हाइड्रोजन के कारण है, ये भी सिंगलेट है। ओके, तो ये तीन हाइड्रोजन भी इक्विवेलेंट हुए। ठीक है, कोई बात नहीं। सॉल्यूशन में देख, यहाँ से प्रोसीड करते हैं। डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालेंगे, nine into two plus two minus twelve, जैसे मैंने पहले बताया, डिवाइड बाई टू, बीस माइनस बारह आठ आठ डिवाइड बाई टू फोर, इसका मतलब है फोर बेंजीन रिंग में होते भी हैं। अब देखिए UV at two sixty eight nanometre, E max, E max epsilon पहले बता देंगे, मोलर एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट वो होता है फोर एटी, पर 268 नैनोमीटर पर ये मिल रहा है, तो इसका मतलब एरोमेटिक रिंग ये इंडिकेट हो रही है। I R band at three thousand sixty five से two nine two thousand nine hundred ten centimetre inverse may be due to aromatic and saturated C H stretching of alkyl groups. ठीक भाई, ये ये आपका आ, कुल मिला के एज ए होलसम ये रिजल्ट ये दिख रहा है कि बेंजीन रिंग भी है और सी एच थ्री ग्रुप भी होंगे, उसकी ही स्ट्रेचिंग है ये, तो ये जो दिखा रखी है। जहाँ तक पी एम आर का आ, सवाल है, singlet at six six point seven nine indicates presence of three aromatic protons which are equivalent. देखिए डेल्टा की वैल्यू 6.79 आ रही है, सेवन पॉइंट समथिंग आती है वैसे तो फिनाइल प्रोटॉन की, लेकिन ये भी उसके आसपास ही है। और इसका अर्थ ये हुआ कि ये एरोमेटिक प्रोटॉन ही है, भले ही सेवन से कम डेल्टा की वैल्यू के हैं, और ये तीन एरोमेटिक प्रोटॉन हैं जो सिंगलेट बता रहे हैं which are equivalent. A singlet at delta बराबर two point two six is due to nine protons of C S three group. अब जो टू पॉइंट टू सिक्स की जो डेल्टा है ये तो इनके मुकाबले शील्डेड लग रही होगी आपको, और ये नौ प्रोटॉन किसके हैं, मिथाइल ग्रुप के होंगे। तो उस हिसाब से structure ऑफ the compound इस तरह से हो गया। बेंजीन में मिथाइल ग्रुप जो है वो अल्टरनेटली लगे हुए होंगे, तो जो एरोमेटिक प्रोटॉन है वो तो 6.79 डेल्टा के हैं, और जो मिथाइल के जो प्रोटॉन हैं वो 2.26 डेल्टा के हैं। तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि मिथाइल के नौ प्रोटॉन्स इक्विवेलेंट हो गए, जो कि 2.26 मतलब उनके मुकाबले शील्डेड स्थिति पर एनएमआर संकेत देंगे, और जो एरोमेटिक के तीन प्रोटॉन हैं उनमें से एक मैंने लिख भी रखा अलग से, वो 6.79 पर आपको एनएमआर संकेत देंगे। तो it is this compound is mesitylene और 135 trimethyl benzene. Next example ले लेते हैं। देखिए इस तरह के ये सब सिंपल हैं, आप घबराना नहीं इनसे। नेक्स्ट एग्जांपल है C three H five N O, ये मॉलिक्यूलर फार्मूला दे रखा है। यूवी विजिबल में no bond, no band, there is no band in UV visible. I R two eight six zero से two nine six zero centimetre inverse पर I R absorption बता रहा है, और two two five zero centimetre inverse पर दिखा रहा है। ये पहले कर चुके हैं इस तरह का, साइनाइड में होता है 2200 के आसपास। और 1460 centimetre, one four six zero centimetre inverse पर भी ये बैंड बता रहा है I R का। पी एम आर का जहाँ तक सवाल है, इसमें दो आ, संकेत मिल रहे हैं, एक तो है 4.22 डेल्टा पर और एक है 3.49 डेल्टा पर, ठीक है। और इंटेंसिटी इंटेंसिटी रेशियो भी टू is to three का है, sum of the ratio five हो गया। सॉल्यूशन किस तरह से है, D B E double bond equivalent निकालेंगे तो three into two plus two minus five plus one तो छः और दो आठ आठ और पाँच गए तो तीन और एक चार, फोर बाई टू टू हो जाएगा। तो ये दो डबल बॉन्ड होंगे इसमें equivalent. No UV band indicates absence of conjugation aldehyde और कीटोनिक कार्बोनिल ग्रुप, ठीक है, ना तो इसमें कंजुगेशन है ना कीटोन है, अल्डिहाइड है। I R band से टू सिक्स जीरो से two nine six zero centimetre inverse indicate C S stretching. No big deal, it is all they are present in almost all the organic compounds. 2250 centimetre inverse मैंने बताया सी एन स्ट्रेचिंग का है, और चौदह सौ सोलह, चौदह सौ साठ सेंटीमीटर इनवर्स ये भी प्राय सभी में मिलेगा। कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड का स्ट्रेच है, ये एलिफेटिक में होता है। तो अब जरा देखिए, ये हमने थोड़ा सा केवल साइनाइड का ही इसमें हमें महत्वपूर्ण इंडिकेशन मिल रहा है और एब्सेंस ऑफ these groups दिख रहा है। अब देखिए first signal at 4.22 is due to, इसमें क्योंकि इंटेंसिटी दो है तो two by five into five that is two protons, and second signal at three point five four nine is due to three by five into five that is three protons. तो इससे इतना तो आइडिया लग गया कि जो पहला पीएमआर संकेत है 4.22 का वो दो प्रोटॉन के कारण है, और 3.49 डेल्टा का जो प्रोटॉन है वो तीन प्रोटॉन के कारण है। सो टू आर तो दो प्रोटॉन सी एस टू और इधर ये सी एस थ्री हो जाएगा। और हाँ ठीक है, हाँ ये सिंगलेट और ट्रिपलेट इसने नहीं लिखा है, हालांकि कोई बात नहीं, बाद में देख लेंगे। तो structure of the compound could be ये बन गया। आप देखिए ज़रा ये कंपाउंड को, इसको हम उसे C S three O C S two C N, तो सी एन में तो I R का संकेत का सवाल ही नहीं होता। 4.22 ये क्योंकि इधर तो ऑक्सीजन से लगा हुआ है और इधर साइनाइड से लगा हुआ है, ठीक भाई। तो इसका मतलब ये ज़्यादा डीशील्डेड होगा और 4.22 पर पहुंच जाएगा इसका सिग्नल। और जो आपका मिथाइल का जो प्रोटॉन है वो क्योंकि मिथाइल ऑक्सीजन से ही लगी हुई है तो ये इसके मुकाबले शील्डेड होगी और ये 3.49 पर इसीलिए दिख रही है। तो अब जहाँ तक ये नहीं दिखा है इसने, यदि नहीं लिखा हो तो इसका अर्थ ये होता है कि वो सिंगलेट ही है। यहाँ पर सी एस थ्री ऑक्सीजन से लगा हुआ है तो इसके तीन प्रोटॉन की जो पीक है वो भी सिंगलेट होगी, और सी एस टू के दो प्रोटॉन की जो पीक है वो भी सिंगलेट होगी। तो ये इसका हो गया। और जैसे मैंने बताया सी एस टू के जो दो प्रोटॉन है वो डीशील्डेड होंगे 4.22 पर, और सी एस थ्री के इतने डीशील्डेड नहीं होंगे, उनका डेल्टा वैल्यू इससे कम मिलेगा 3.49 पर। तो इसका नाम हो गया two two methoxy ethane ethane nitrile. Okay, ये दोनों पीक सिंगलेट ही हैं, यदि मल्टीप्लिसिटी नहीं लिखा हुआ है वो सिंगलेट ही होगी, इसका अर्थ है। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं, molecular formula C seven H eight O. UV visible lambda max 255 nanometre पर है और ई मैक्स 202 है। I R जो है सिग्निफिकेंट एब्जॉर्प्शन एट बहुत ज़्यादा दे रखे हैं, three four zero zero, three thousand sixty five, two eight nine zero, one five zero zero and one four five five centimetre inverse. जहाँ तक पी एम आर का है, यहाँ पर आपको तीन संकेत मिल रहे हैं। डेल्टा 3.90 ये सिंगलेट है, एक हाइड्रोजन के कारण है। 4.60 ये भी सिंगलेट है, दो हाइड्रोजन के कारण है। 7.26 ये भी सिंगलेट है, पाँच हाइड्रोजन के कारण है। ये तीन पी एम आर संकेत मिल रहे हैं, तीनों ही सिंगलेट के रूप में दिख रहे हैं। जहाँ तक कैसे इसको प्रोसीड करना होगा, डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट निकालिए, आधी आपकी आधी प्रॉब्लम तो वहीं खत्म हो जाती है। Two into seven plus two minus eight divide by two, चौदह दो सोलह minus eight, eight, eight by two, four. Four से इंडिकेशन मिल रहा है कि बेंजीन रिंग हो सकती है। अब इसमें यूवी विजिबल एब्जॉर्प्शन है 255 nanometre and 202 E max indicates presence of benzene ring. ये बेंजीन रिंग की वजह से है। I R 3065 centimetre it is due to C S stretching, 2890 centimetre it is due to again C S stretching but somehow different type, sir alkyl C S stretching. और 3400 सेंटीमीटर इनवर्स जो है वो ओ एच स्ट्रेचिंग की होगी, क्योंकि ओ एच की जो स्ट्रेच होती है वो ज़्यादा सेंटीमीटर इनवर्स पर मिलती है। 1500 एंड 1455 सेंटीमीटर इनवर्स की जो स्ट्रेच है कार्बन कार्बन स्ट्रेचिंग, ये सिंगल बॉन्ड की है। तो इस तरह से करते हैं कि one H N M R delta is equal to seven point two six due to five protons is sorry हाँ delta is equal to seven point two six at is due to five protons of phenyl group. ठीक है, कौन सा था ये? हाँ, seven point two two six वाला, हाँ ठीक है। ये तो क्योंकि फिनाइल तो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट से ही मिल गया था और यूवी विजिबल ने भी बता दिया कि बेंजीन रिंग होनी चाहिए। ठीक है, all these five protons are equivalent means the substituent has similar electronegative negativity as the carbon of benzene ring. हाँ भाई, जब इस तरह का सिंगलेट आए फिनाइल ग्रुप का तो आप समझ जाइए कि ये मोनो सब्स्टिट्यूशन होगा और पांचों के पांचों जो बचे हुए हाइड्रोजन है बेंजीन रिंग से लगे हुए है ना, उनकी वो एक जगह पर ही एनएमआर स्पेक्ट्रम देंगे और जो बेंजीन रिंग से जो लगा हुआ सब्सटीट्यूएंट है वो कार्बन के बराबर ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का होगा या फिर ये कहीं कार्बन ही होगा, ठीक है। और जो 4.6 की डेल्टा है it is due to two protons, जैसे पहले ही लिख ही रखा है, टू प्रोटॉन के कारण है, that is C S two group के वजह से हो सकती है, which are bonded to electronegative oxygen atom, क्योंकि यदि ये शील्डेड है 4.6 पर बता रहा है तो इसका मतलब है एक तरफ तो बेंजीन रिंग से ये खिंचाव महसूस कर रहा होगा इलेक्ट्रॉनों का और एक तरफ ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव की वजह से, तो इस वजह से ये डीशील्डेड हो गया, ठीक है भाई, bonded to electronegative oxygen atom and benzene ring. और जहाँ तक थर्ड जो है, ये कौन सा 3.90, यहाँ पे शायद डिस्क्रिप्शन में नहीं दे रखा है, 3.90 का जो सिग्नल है वो OH के कारण है। तो कुल मिला के आपका जो structure है जो इन सबको एक्सप्लेन कर पाता है, थोड़ा सा आपको गेस भी करना पड़ेगा, लेकिन उनको जस्टिफाई कर दीजिए बाद में। फिनाइल ग्रुप, फिर सी एच टू, फिर ओ एच, अर्थात बेंजाइल अल्कोहल होगा। इसमें जो ओ एच का प्रोटॉन है 3.9 डेल्टा पर एन एम आर संकेत बता रहा है, और सी एच टू का जो प्रोटॉन है 4.6 पर दिखाएगा, क्योंकि ये भी डीशील्डेड हो गया, बेंजीन रिंग और ऑक्सीजन दोनों ही इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गए इसके लिए तो। और जो H हमने अलग से लिख रखा है, इस तरह के पांच H हैं जो कि इक्विवेलेंट है, और सात पॉइंट छब्बीस टू सिक्स पी पी एम पर ये एन एम आर संकेत दे रहे हैं। तो कुल मिला के बेंजाइल अल्कोहल इन सबको जस्टिफाई कर रहा है। इसी तरह से एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मॉलिक्यूलर फार्मूला 58 है, मॉलिक्यूलर मास 58 है सॉरी, और यूवी विजिबल में कुछ नहीं मिल रहा, 200 नैनोमीटर पर ट्रांसपेरेंट है, कोई स्पेक्ट्रम नहीं है। I R 2940 से 2860 सेंटीमीटर इनवर्स पर है और 1460 सेंटीमीटर इनवर्स पर है। Not significant information so far. P M R delta is equal to 4.75, ये ट्रिपलेट है, और 7.1 सी पी एस इसका कपलिंग कांस्टेंट है। दूसरा पी एम आर 2.75 पर है, ये क्विंटेट है, पंचक जिसे बोलते हैं, क्योंकि क्यू से पता नहीं लगता क्वार्टेट है या क्विंटेट। यदि क्यू लिखा है तो क्वार्टेट है और क्विंटेट पूरा लिखा है तो ये तभी क्विंटेट माना जाएगा। जे यहाँ पर भी 7.1 साइकिल पर सेकेंड है, इसका मतलब ये विसिनल हाइड्रोजन होने चाहिए, नॉन इक्विवेलेंट तो हैं, विसिनल होंगे। Intensity ratio two is to one का है, जोड़ इनका रेशियो का 3 हो रहा है, और ठीक है कोई बात नहीं। यूवी विजिबल से क्या मिला आइडिया कि no absorption about 200 nanometer means absence of conjugation aldehyde, ketone और एरोमेटिक ग्रुप। जहाँ तक आईआर का सवाल है 2940 और 2860 सेंटीमीटर इनवर्स पर जो आईआर मिल रहा है, इसका मतलब है it is due to alkyl C H stretching. और 1460 सेंटीमीटर इनवर्स पे जो मिल रहा है वो कार्बन कार्बन स्ट्रेचिंग का, जिस पहले भी हम इसको कर चुके हैं। तो ये तो ज़्यादातर में मिलती है इस तरह की स्ट्रेच, कार्बन कार्बन की, कार्बन हाइड्रोजन की, तो ठीक है, कोई बात नहीं, इसमें एरोमेटिक नहीं है, यही पता लग रहा है अभी तो। जहाँ तक पीएमआर का सवाल है, देखिए the presence of triplet at 4.75 delta and a quintet at 2.7 delta indicates presence of C S two C S two C S two group connected to an electronegative element. हाँ भाई, ये यहाँ पर आ, आपको थोड़ा सा जज करना होगा कि ट्रिपलेट और क्विंटेट कब कब आ सकते हैं। बीच का जो सी एस टू है वो दो सी एस टू से घिरा है, चार हाइड्रोजन से अर्थात। तो यदि ये सी एस टू आप बता दो कि ये अलग है इनसे, तो ये आपको क्विंटेट के रूप में मिल जाएंगे चार हाइड्रोजन। और जो छोर के मतलब एंड के जो सी एस टू हैं, इसका अर्थ है यदि हम ये समझा दें कि इनको ये इक्विवेलेंट हैं, मेरा मतलब है, तो इन इनके पड़ोस में दो हाइड्रोजन होने की वजह से, ये बीच वाले हाइड्रोजन के, ये इन इनकी वजह से ये ये ट्रिपलेट के रूप में मिल, मिलेगा। यदि हम ये जस्टिफाई कर दें कि दोनों एंड वाले सी एस टू एक जैसे हैं, तो ये और ये ये भी ट्रिपलेट के रूप में मिलेगा इसकी वजह से। और सी एस टू इन सबसे इक्विवेलेंट नहीं है तो इसके लिए चार हाइड्रोजन हो जाएंगे, तो हम क्विंटेट इसका सी एस टू की बात, मिडिल वाले सी एस टू से क्विंटेट समझा सकते हैं, और एंड वाले सी एस टू जो हैं उनसे हम क्या समझा सकते हैं, ट्रिपलेट समझा सकते हैं। तो कहने का अर्थ ये हुआ, ये आइडिया मिल रहा है अपने को कि C S two C S two C S two जो तीन लगातार जो ग्रुप हैं वो किसी इस तरह के इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़े हुए होने चाहिए ताकि दोनों सी एस टू एक जैसे हो जाएं। जो छोर वाले सी एस टू हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़े हुए होने चाहिए, तभी डेल्टा की वैल्यू को बढ़ाएंगे। This unit has, अच्छा इस तीन सी एस टू में कुल मिला के चौदह इंटू तीन, forty two unit of mass आ जाता है। तो remaining group should have fifty eight minus forty two that is sixteen, sixteen mass होना चाहिए रिमेनिंग ग्रुप का, तो वो तो ऑक्सीजन ही रहती है। तो इसका अर्थ है ये आइडिया मिला कि ये आपका जो कंपाउंड है वो इस तरह का होना चाहिए।
C S two C S two C S two तीन और फिर ऑक्सीजन, अर्थात इपॉक्सी ग्रुप होना चाहिए इसमें। वन थ्री इपॉक्सी प्रोपेन इसका नाम है। तो इसको हमने जस्टिफाई भी कर रखा है इससे डेल्टा से कि ये ये देखिए जो एंड वाले जो सी एस टू हैं ये इक्विवेलेंट होकर के ये शील्डेड की तरफ चले गए, सॉरी डी शील्डेड की तरफ चले गए क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन से जुड़े हुए हैं। तो इनकी 4.75 पर रेजोनेंस बता रहे हैं इनके प्रोटॉन, और ये तुम्हारा कुल मिला के चार प्रोटॉन हैं जो कि ट्रिपलेट में टूट रहे हैं। और इस तरह से ये जो बीच वाला जो सी एस टू है इसके दो प्रोटॉन हैं जो कि चार प्रोटॉन से घिरे हुए हैं, तो ये क्विंटेट के रूप में होगा। और इसका डेल्टा वैल्यू 2.75 अर्थात कम है, ये शील्डेड है। तो इस तरह से अब लास्ट एग्जांपल और कर लेते हैं, थोड़ी सी हिम्मत रखी आपने और रखी है। नेक्स्ट जो लास्ट है आज के लिए वो है C seven H twelve O four. देखिए ये हो जाते हैं, मैंने ये अनसॉल्व ही हैं ये जिनको किया हुआ है, और ये ठीक है। UV visible no band above two one zero nanometre, कोई बात नहीं। I R significant absorption band at two nine four zero से two eight six zero, one seven four zero centimetre inverse, one four six zero centimetre inverse, one two six zero centimetre inverse and one zero five zero centimetre inverse. बहुत सारे हैं भाई, अभी कोई निष्कर्ष नहीं निकालेंगे। पी एम आर, ये कंपाउंड इंपॉर्टेंट है बाय the way, आपको मैं बता देता हूँ। P M R delta is equal to one point three, ये ट्रिपलेट है, जे की वैल्यू 7.2 हर्ट्स। एक डेल्टा इधर और मिल रहा है 2.5 पर, ये सिंगलेट है, और एक और एन एम आर संकेत मिल रहा है 4.2 पर, ये क्यू, क्यू का मतलब क्वार्टेट है यहाँ पे, इसका जे भी 7.2 हर्ट्स है। तो 7.2 तो तब होता है जब विसिनल हाइड्रोजन्स हों, तो ट्रिपलेट और क्वार्टेट जो है विसिनल हाइड्रोजन के कारण है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। इंटेंसिटी रेशियो इनका respectively three is to one is to five है और इनका जोड़ है छः हो जाता है। इंटेंस रेशियो का जोड़ निकालते हैं ना हाइड्रोजन की संख्या पता करने के लिए। ठीक है, how we how we will proceed. Double bond equivalent निकाला, two into seven plus two minus twelve divide by two, चौदह और दो सोलह, सोलह माइनस बारह चार, फोर बाई टू, टू हो जाएगा। इसका मतलब बेंजीन रिंग तो नहीं होगा, दो डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट है। No, no band above two one zero indicates absence of conjugation, aldehyde, ketone, carbonyl group और बेंजीन रिंग, ये सब एब्सेंस हो गई भाई, इनको देखना ही नहीं है, इसका अर्थ है। I R है 2940 से 2860 सेंटीमीटर इनवर्स, जैसे मैंने बताया सी एस स्ट्रेचिंग सभी में होता है। 1740 सेंटीमीटर इनवर्स, 1260 सेंटीमीटर इनवर्स, ये एस्टर ग्रुप की वजह से हो सकता था। और 1460 सेंटीमीटर इनवर्स ये कार्बन कार्बन स्ट्रेच है ही। हम्म, तो ये इसमें केवल 1740 और 1260 सेंटीमीटर इनवर्स ही हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हैं फंक्शनल ग्रुप के लिए इस एस्टर।
जहाँ तक एनएमआर का है डेल्टा 1.3 ट्रिपलेट, हाँ भाई इसको देखिए ज़रा कितने हाइड्रोजन असाइन करोगे आप इसको, इसको क्योंकि इंटेंसिटी थ्री है और रेशियो का जोड़ जो है वो छः है और बारह टोटल हैं, तो three by six into twelve, तो छः प्रोटॉन की वजह से हो जाएगा। ये जो पहला जो सिग्नल था 1.3 वाला छः प्रोटॉन के कारण है। और यहाँ पे ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन होते हैं ये। इसी तरह से जो सेकंड सिग्नल 2.5 डेल्टा पर था, इसकी इंटेंसिटी वन थी, तो आउट ऑफ सिक्स, तो वन सिक्स ऑफ ट्वेल्व, twelve proton total हैं इसलिए तो दो प्रोटॉन की वजह से हो जाएगी। और इसी तरह से जो डेल्टा का जो संकेत 4.2 पर जो क्वार्टेट मिल रहा था, it is due to how many protons, two by six into twelve, four protons. Okay, तो ट्रिप अब ये लिख, ये लिख रखा है हमने ट्रिपलेट ए, इसको ए बी सी से लेवल कर रखा है, देखिए यहाँ पे ए बी सी इनको, तो triplet A it is due to six protons और क्वार्टेट सी इंडिके, हाँ इनका triplet A and quartet C जो बाद का है, they indicate C S two C S two group, क्योंकि group bonded to carbon having no hydrogen attach to it, sorry C S three C S two ethyl group है, ये सी एस थ्री ही लिखा हुआ है, इथाइल ग्रुप है भाई, क्योंकि इथाइल ग्रुप होगा, ये ये मैंने सी एस थ्री ही है, ये गलती से C S two C S two बोल दिया था। तो एक ट्रिपलेट और एक क्वार्टेट, ट्रिपलेट का मतलब क्या हुआ कि दो प्रोटॉन होने चाहिए और क्वार्टेट का मतलब है तीन प्रोटॉन होने चाहिए। दे तो C S three C S two में ऐसा ही होता है, सी एस टू के पड़ोस में तीन प्रोटॉन है तो क्वार्टेट में टूट जाएगा, और सी एस थ्री के सामने मतलब नेबर कार्बन पर दो प्रोटॉन है वो ट्रिपलेट में टूट जाएगी। तो triplet quartet indicate ethyl group, और they are bonded to carbon having no hydrogen attached to it. There must be two equivalent CS2 CS3 that is ethyl group. ये दोनों इक्विवेलेंट होने चाहिए। ये दोनों इक्विवेलेंट क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो छः प्रोटॉन जो हैं वो तभी होंगे जब दो मिथाइल होंगे, और इसी तरह से चार प्रोटॉन जो बता रखे सी सिग्नल में वो भी तभी मिलेंगे जब दो सी एस टू होंगे। Singlet B is due to two protons indicate CS2 group bonded to carbon which has no proton attached to it and also deshielded. हाँ, जो सिग्नल बी है, देखिए सिग्नल बी, 2.5 पर जो मिल रहा है वो ऐसे सी एस टू ग्रुप का होगा जो किसी हाइड्रोजन से नहीं है और वो डी शील्डेड भी है। तो आपका जो structure जो है इस तरह से ये लिख रखा है मैंने, B due to two proton indicate C S two group bonded to carbon which has no proton attach to it and also deshielded, क्योंकि 4.2 तो ज़्यादा है ही, ठीक है। तो इसका structure इस तरह से गैस किया हमने, देखिए एक सी एस टू मिडिल में लिख दिया है और फिर सी ओ ओ इसके एंड पर लिख दिए हैं। तो और उधर C S two C S three एक छोर पर है और उधर भी C S two C S three दूसरे छोर पर है। अब इसको एनालाइज करते हैं यदि गिवन डेटा से, तो आप देख, देखोगे बीच वाला जो सी एस टू है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप के होने की वजह से थोड़ा सा डीशील्डेड हो रहा है, हालांकि क्योंकि डायरेक्टली तो ये कार्बन से ही लगा है तो इतना ज़्यादा डीशील्डेड भी नहीं है। किसके सी, अब देखिए इधर इथाइल वाले ग्रुप से, इथाइल वाला जो ग्रुप है इसका जो सी एस टू है वो क्योंकि डायरेक्टली ऑक्सीजन से लगा है इसलिए ये ज़्यादा डीशील्डेड होगा, इसलिए ये 4.2 पर एन एम आर संकेत दे देगा। और सी एस थ्री वाला जो है ये शील्डेड है तो 1.3 पर देगा। तो इस तरह से हम इनको एक्सप्लेन कर रहे हैं। इधर भी 1.3 और 4.2 का है, अर्थात यहाँ पर जो आपने ए बी सी इनको लेवल करना हो तो ये, ये तो ए है, this is your A C S three, this is A and this is C and this is B. तो इसका नाम हो जाता है डाई इथाइल मेल, मेलोनेट, यहाँ पे लिख रखा है डाई इथाइल मेलोनेट। ये आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एज सक्रिय मिथिलीन समूह के कंपाउंड के रूप में भी पढ़ते हो, इसलिए मैंने पहले ही बोल दिया कि ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है। आज इतना ही, और आज जो इसके साथ ही हमने जो एग्जाम्पल आपके लिए चुने थे यूवी विजिबल एनएमआर और आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी से structure डिटर्मिनेशन के, वो ख़त्म होते हैं। ये बीएससी थर्ड ईयर में भी आप पढ़ते हो, अब क्योंकि आपके सिलेबस में अभी भी है इसलिए इनको मैंने रिपीट करा दिया था। जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनके लिए अपॉर्चुनिटी है कि वो अब जान जाएं। अब जो हम जो टॉपिक रह गए हैं वो उस तरह के हैं जिन एक्सक्लूसिवली जो एमएससी सिलेबस में ही हैं। ठीक है, फिर आगे की बात आगे करेंगे। बाय।